नमस्ति दोस्तों आज मैं आपके साथ मोमोच की बहुत ही सिंपल सी रेस्पी लेका हूँ अगर आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज सस्क्राइब करें तेल जैसे ही गरम हो जाएगा हम आप जीरा और मिर्च डाल दें आप गाजर भी ले सकते हैं और भी सब्जी अगर आपको पसंद हो तो आप ले सकते हो तो अब इसके बाद इसे हम भून लेंगे यह हलका सा सौप्ट हो जाएगा तब तक हम इने भूनेंगे देखिए यहां पे सिंबला मिर्च और पत्ता को भी सौप्ट हो गया है इसके हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और यहां पे मैंने पैकेट वाला मीट मसाला डाला है इसे अच्छा स्वाद आता अगर आपके पास यह वाला मसाला नहों ता गरम मसाला भी डाल सकते हो उसके बाद हम इसे बून लेंगे दो मिनट के लिए अब यह जैसे ही भून जाएंगे उसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे तो चलिए सादनुसार इसमें नमक डाल देते हैं और नमक डालने के बाद फिर हम इसे पाच मिनद भून लेंगे अब चलिए हम अपना अटा गूत लेते हैं यहां पे इस टफिंग तो तयार ही है सबसे पहले हैं यहां पानी डालके इसे आटा से गूते हैं बिल्कुल उसी तरीके से गूत लेंगे और यहां फीलिंग मेरी तैयार है भी से ठंडा होने के लिए रख देते हैं आटा भी मेरी गूत गई है अभी से दस मिनट के लिए रेश्ट पर छोड़ देते हैं दस मिनट हो गया है दोस्तों अब चलिए हम इने बना लेते हैं तो यहां पे मैं छोटी छोटी इसकी लोई ले लूँगी बिल्कुल जैसे पूरी बनाते हैं उतना चोटा चोटा हम इसका लोई ले लेंगे अब पूरी की तरह हम इसे गोल बेल लेंगे हलका हलका सा आटा चि तरज डिजाइन बना देंगे देखिए इस तरीके से बस मरमोज बनके तयार है तो बागी इसी तरीके से हम बना के तयार कर लेंगे बहुत ही सिंपल है दोस्तों बहुत ही इजी है आप कभी भी घर पर बनाईए और अपने बच्चों को खिलाईए तो यहाँ पे कुछ मेरे बच्चे भी बनाए हैं जो छोटे-छोटे दीख रहे हैं उनका भी मन कर रहा था तो पानी जैसे ही खोलने लगेगा उसके बाद हम इस जाली वाली थाली को इसके उपर रख देंगे और 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे तो देखिए दोस्तों 15 मिनट हो गए हैं एक चमत से मैं इसमें चेक करके देख रही हूँ तो यह बिल्कुल पक गए हैं अब चलिए इन्हें ठंडा होने के लिए निकाल लेते हैं और फिर यहां पे बन के तयार है गर्मा गर्म ममोज आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा इसके साथ मैंने हरी चटनी बनाई थी जो बहुत ही तेश्टी लगी थी आप चाहे तो ममोज की चटनी भी बना सकते हैं थैंक्यू दोस्तों फिर मिलती हो अगले वीडियो में तब तक कि या बाइ-बाइ